नमस्कार दर्शकों, सुप्रभात। JAIGAON MIRRORS में आपका स्वागत है और सुबह सुबह का दर्शन आप सभी का Jaigaon JDA stadium कहा जाने वाला ये क्षेत्र, जिसे काफी लोग मेला ग्राउंड के नाम से जानते हैं, और इस क्षेत्र का आज आप सभी के समक्ष दृश्य साझा कर रहा हूं। विगत जनवरी महीने से यहाँ पे मेला यहाँ पे आयोजित किया गया था और आपको बता दें सूचना के लिए कि पच्चीस, पच्चीस तारीख को फरवरी को मेला का समापन हुआ। एक सप्ताह बीत चुका है और आपको मेला मैदान कहें या खेल स्टेडियम कहें, स्पोर्ट्स स्टेडियम कहें, या आप खुद आप अपने ऊपर ही, आपके ऊपर ही निर्भर करता है, आप जो भी कह लें। लेकिन अगर ये खेल मैदान है तो क्या ये दृश्य देख के आपको लगता है कि ये खेल मैदान हो सकता है? आप, आप देखें चारों तरफ कचड़ा ही कचड़ा, अंबार यहाँ पे देखा जा रहा है, कचड़ों का अंबार देखा जा रहा है। और, और आप, आप देख सकते हैं अभी तक एक सप्ताह समाप्त हो गया है, अभी तक पूरी तरह से जो स्ट्रक्चर यहाँ पे है, गेट वगैरह अभी तक मौजूद है, अभी तक मौजूद है। धीरे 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 शायद कितना दिन लगेगा, कब तक ये यहाँ से ये सब हटेगा, ये तो खैर आयोजक कमेटी को ही पता होगा। लेकिन, लेकिन मैदान का स्थिति आपको हम दिखाना चाहेंगे, मैदान का स्थिति आपको दिखाना चाहेंगे किस तरह से कचड़ा का अंबार मैदान में भरा पड़ा हुआ है। और इसे कहते हैं, इसे कहते हैं डेवलपमेंट। एक तरफ बड़ी-बड़ी इमारतें, ढांचा, इस पे खिलाड़ी बैठेंगे या दर्शक बैठेंगे, धूप से बच पाएंगे कि पानी से, बारिश से बच पाएंगे, ये तो खैर बात की बात है, लेकिन कम से कम खिलाड़ियों को एक अच्छा मैदान होना चाहिए। और ये दृश्य आप देख के स्वयं सोचें, स्वयं सोचें कि मेला तो समाप्त हो चुका है, एक सप्ताह चला गया है, अभी भी आयोजक कमेटी बोलेंगे अरे भैया अभी तो मेला खत्म हुआ है, लेकिन मैं मेले का समापन 25 तारीख के होने के बाद नहीं बल्कि एक हफ्ते के बाद यहाँ पे पहुंच रहा हूं और आज भी उसी तरह से कचरा देखा जा रहा है। मैदान पूरी तरह से गंदगी से भर चुका है। आप, आप देखें, आप देखें पूरी तरह से गंदगी से भर चुका है। और ये सफाई कब होगा? बच्चे, छोटे-छोटे बच्चे हमारे देश का भविष्य कब इस मैदान में आके खेलेंगे, ये सोचने वाली बात है। और मैं एक और दृश्य आपको दिखाना चाहूंगा, मैं एक और दृश्य दिखाना चाहूंगा कि कुछ लोग तो मेला लगा के यहाँ पे यहाँ पे रोजगार कर लेते होंगे, अच्छे खासा इनकम जनरेट कर लेते होंगे, लेकिन सफाई के समय में आप देख सकते हैं अभी तक कोई सफाई का नाम नामो निशान नहीं है। लेकिन आपको एक दृश्य दिखाना चाहूंगा, ये इस क्षेत्र में ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे बच्चे जो आप आपको दिखाना चाहूंगा, यहाँ पे बच्चे जो हैं यहाँ पे किस तरह से गंदगी में खेलते हुए देखे जा सकते हैं। शायद शायद आपके और हमारे बच्चों को भी अगर इस मैदान में अगर वो आएंगे तो इसी तरह से गंदगी गंदगी में ही वो खेल खेलेंगे। और केवल इतना ही नहीं, आप आप देख सकते हैं ये ये पूरी तरह से मैदान का ये क्षेत्र को है डंपिंग यार्ड में बदल दिया गया है। आप आप देख सकते हैं ये कचरा आप देख सकते हैं, कचरा ही कचरा सब जगह पूरी तरह से भर चुका है। और आप देख सकते हैं बच्चे इसी कचरा में, इसी गंदगी में खेल रहे हैं। वो मैं दृश्य दिखाऊंगा। मैदान को मैदान को साफ सुथरा रखने का जिम्मेदारी किसका है? मैं ये सवाल रखना चाहूंगा कि मैदान को साफ सुथरा रखने का जिम्मेदारी किसका है? साल में चार चार बार मेला लग जाता है। आप देखिए, आप आपको ये ये विजुअल्स ये विजुअल्स मैं मैं जेडीए चेयरमैन को दिखाना चाहूंगा, मैं जो जेडीए के एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं उनको दिखाना चाहूंगा। देखिए आप किस तरह की गंदगी है और बच्चे किस तरह से इस गंदगी में खेल रहे हैं, घूम रहे हैं, कचरा उठा रहे हैं, क्या क्या कर रहे हैं। और आप आप देखें यहाँ पे आप आपको और एक दृश्य दिखाना चाहूंगा। शराब की बोतलें फूटी हुई, यानी इस मेले इस मेले में क्या क्या हुआ, क्या क्या नहीं हुआ, ये तो आप खुद सोचे समझे। शराब की बोतलें फूटी हुई देखी जा रही हैं। तमाम कचड़ों में भी इसी तरह से शराब की बोतलें देखने को मिलेंगी। तो कहने के लिए तो मेला मनोरंजन के लिए यहाँ पे लगाया जाता है, लेकिन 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 यहाँ पे इस तरह से गंदगी, तमाम गंदगी देखी जा रही है और नशे के पदार्थ बोतलें भी देखी जा रही हैं। मैं अपील करना चाहूंगा कि मैदान को मैदान को साफ सुथरा रखने के लिए अपना सभी अपना ज़िम्मेदारी निभाए, चाहे आयोजक कमेटी हो, चाहे जेडीए के प्रशासन हो, उनसे मैं अपील करना चाहूँगा। और बच्चे, ताकि इस तरह के गंदगी में बच्चे आके खेल कूद ना करें। जब तक यहाँ पे बैरिकेड लगा हुआ था, समझा जा सकता था कि चलो अंदर कोई प्रवेश नहीं करेगा, अंदर जो भी गंदगी है साफ़ सुथरा हो जाएगा। लेकिन पूरी तरह से बैरिकेड जब खुल चुका है, लेकिन बच्चे आ रहे हैं, इसी तरह से गंदगी में खेल रहे हैं। और हमारे साथ यहाँ पे कुछ बात करने के लिए हमारे साथ आ रहे हैं। दाजू भन्नुस, बोलिए भैया, कुछ बोल रहे हैं, बोलिए।
ना ना आप शूटिंग कर रहे हैं ना अभी ये आज सफाई करेगा तो।
जी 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 जी, ना अच्छी बात है, हम लोग तो इसी यही चाहते हैं कि सफाई हो जाए। आज हो रहा है, आप बोल रहे हैं तो अच्छी बात है, ठीक है। आप कमेटी, ये मेला कमेटी से हैं।
हाँ आज तो मेला खाली हो गया है तो आज से सफाई चालू हो जाएगा।
जी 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 जी
ये कहने का।
जी, धन्यवाद। आप आप ये सूचना देने के लिए यहाँ पे आए, उसके लिए धन्यवाद। और आयोजक कमेटी, जो मेला कमेटी के सदस्यगण यहाँ पे पहुँचे हैं और उनका बताना है कि आज ही सफाई यहाँ पे कर दिया जाएगा, तो धन्यवाद देना चाहेंगे कि सफाई आज ही करने का बात कहा जा रहा है। और मैं ये भी अपील करना चाहूंगा कि मैदान को साफ सुथरा रखने का जिम्मेदारी सभी का है, प्रशासन का भी है, आम लोगों का भी है, तो आप लोग भी अपना पहल करें। और काफी बार देखा जाता है कि इस मैदान में मैदान में लोग आते हैं ड्राइविंग सीखने के लिए, तो उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि खेल मैदान को खेल मैदान ही रहने दें। ड्राइविंग सीखना है तो कोई खाली कहीं और जाके सीखें, ताकि इस मैदान को और बेहतर ढंग से विकसित किया जा सके। इस मैदान पे आने वाले दिनों में आने वाले दिनों में खिलाड़ी यहाँ पे बढ़िया लेवल का खेल खेलें, यहाँ से देश विदेश जाके खेलें और अपना शहर का नाम रोशन करें, अपना स्टेट का नाम रोशन करें, अपना देश का नाम रोशन करें, ताकि जयगांव से भी, हमारे इस क्षेत्र से भी बड़े बड़े खिलाड़ी मिले, बड़े बड़े खिलाड़ी निकले। कोई फुटबॉल में रोनाल्डो होगा तो कोई क्रिकेट में महेंद्र सिंह धोनी होगा, विराट कोहली होगा, लेकिन प्रतिभा तो तब आगे बढ़ेगा जब उन्हें बेहतर खेल का एक मैदान मिलेगा। और मैं अपील करना चाहूंगा माननीय जेडीए के चेयरमैन गंगा प्रसाद शर्मा जी को कि यह यह आप पहल करें कि ताकि इस मैदान को विकसित किया जा सके। आज भी ये मैदान खुला मैदान है, इसका बाउंड्री वॉल होना चाहिए, इस मैदान में बढ़िया फील्ड होना चाहिए। और आप देख सकते हैं ये जो बच्चे जो कचड़ा में खेल रहे हैं, ये जो बच्चे जो कचड़ा में खेल रहे हैं, उनको उनको बेहतरीन, उनका बेहतरीन मैदान मिले ताकि वो कचरा में ना खेल कूद का, खेल कूद के साथ जुड़े, कचड़ों से ना खेलें, बल्कि फुटबॉल खेलें, वॉलीबॉल खेलें, क्रिकेट खेलें, खेल खेलें और उसके लिए प्रशासन को उचित कार्य करना पड़ेगा। यही अपील के साथ इस समय मैं यहाँ से अलविदा लेना चाहूंगा। फिर किसी और क्षेत्र से जुड़ूंगा। इसी तरह हमारे चैनल के साथ जुड़ते रहिएगा। जय हिंद।